अगर आप भी पापड़ खाने के शौकीन हैं और खाने के साथ अगर पापड़ खाना आपको पसंद है ना तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि आज हम एक ऐसे पापड़ की रेसिपी शेयर करने वाले हैं जिसे जब हम मार्केट से ख़रीदते हैं तो काफ़ी ये कॉस्टली मिलता है, लेकिन इसे हम घर में बनाएँगे बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से। इतना आसान तरीका है और इतने अच्छे से ये पापड़ बनकर तैयार होंगे ना कि वीडियो देखते ही आप इसको तुरंत बनाएंगे। और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही बने बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिएगा जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए इस बहुत ही मज़ेदार रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले जो लेना है ना वो है ये काली मिर्च, यानी कि ब्लैक पेपर कॉर्न, ये तो आप जानते ही होंगे सब। तो ये हमने लेना है एक बड़ी चम्मच, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं लेना है और बहुत कम भी नहीं लेना है। तो इसे क्या करना है, खलबट्टे में डालकर और इसे दरदरा सा कूट लेना है। इसका हमें पाउडर नहीं चाहिए होगा, हल्का सा दरदरा इसे चाहिए होगा। ये देखिए इस तरीके का। तो बहुत बड़े-बड़े टुकड़े भी इसमें नहीं रहने चाहिए, लेकिन हाँ इसका पाउडर तो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए होगा इसमें। तो इसको तो हमने कूट लिया है। अब यहाँ पर हमने लिया हुआ है आधा कप पानी। तो मेज़रमेंट का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही ज़रूरी है। और ये जो हमने काली मिर्च को कूटा हुआ है ना, ये इसमें डाल देते हैं। तो आधे कप पानी में इसको हम 20 से 25 मिनट के लिए इसी तरीके से डाल देते हैं ताकि ये फूल जाए। जब तक काली मिर्च फूल रही है तब तक आगे की प्रिपरेशन देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने मूंग दाल लिया हुआ है जो कि 150 ग्राम है और कप से देखेंगे तो ये एक कप है। तो आप कोई कटोरी या कप का मेज़रमेंट कर लीजिएगा, उससे जो पापड़ बनाएंगे ना तो एकदम परफेक्ट बनता है। तो ये मूंग की दाल हमने बिना छिलके वाली ली है, आप चाहें तो छिलके वाली को भी ले सकते हैं, लेकिन उसका छिलका आपको हटाना पड़ेगा। तो मूंग दाल को हमने पीस लिया है, इसको मिक्सी में डालकर हमने एकदम फाइन पाउडर इसका बना लिया है। ये देखिए इस तरीके का। तो एकदम इसका जो पाउडर है ना, आटा इसका एकदम होता है जैसे, वैसे ही हमें इसका टेक्सचर चाहिए होगा। तो अब इसमें डालते हैं नमक। तो आधी छोटी चम्मच के जितना नमक ही डालेंगे और नमक इसमें बहुत ही कम क्वांटिटी में इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पर हमने डाला है सोडा जो कि आधा चम्मच है। अगर आपके पास सोडा नहीं है आप इसमें पापड़ खार भी डाल सकते हैं, और जब पापड़ खार ना हो तब आप इसमें सोडे का इस्तेमाल कर लें। पापड़ खार अगर हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अब इधर जो काली मिर्च वाला पानी है ना, उससे हम इस आटे को लगाएंगे। काली मिर्च भी काफ़ी अच्छे से इसमें फूल चुकी है। तो इसी पानी से थोड़ा-थोड़ा करके ये आटा जो है थोड़ा सा सख्त लगाएंगे, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है इसका। तो आधा कप पानी लग गया है। तो इस पापड़ को पूरा बनाने के लिए ना हमने सिर्फ आधे कप पानी का इस्तेमाल किया था। और अगर आपको लगे कि थोड़ा बहुत पानी अगर ज़रूरत पड़े तो एक दो चम्मच पानी और डाल सकते हैं, बाकी एकदम परफेक्ट है ये। अब इसमें एक छोटा चम्मच के जितना तेल इस तरीके से थोड़ा सा इसमें डालकर और इसको हम अच्छे से मसल लेते हैं।
तो इस आटे को लगाने के लिए हमने केवल आधे कप पानी का इस्तेमाल किया है और इसे ना बहुत अच्छे तरीके से गूँथना ज़रूरी होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके जो पापड़ हैं वो बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाले बने तो इस आटे को बहुत अच्छे से मसल कर गूँथना ज़रूरी होता है। तो बस इसका सख्त हमने डो लगा लिया है। अब इसे हम रख देंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए फूलने के लिए। उसके बाद ये थोड़ा सा और ज़्यादा सख्त हो जाएगा क्योंकि मूंग की दाल है तो पानी थोड़ा सा ये सोखेगी ही। तो ये लीजिए, आधे घंटे के लिए हमने इसको रखा हुआ था और ये भी अच्छे से सेट भी हो चुका है, थोड़ा ये हार्ड भी हो चुका है। तो अब इसे क्या करना है ना, थोड़ी इसकी कुटाई तो करनी ही पड़ेगी। तो यहाँ पर हमने खलबट्टे का ये बट्टा लिया हुआ है, इसी तरीके से इसको कूट लेते हैं ताकि ये थोड़ा सा जो है सॉफ्ट हो जाए। फिर हाथों से इसको मसल कर और हम इसको सॉफ्ट कर लेंगे। आप चाहें तो बेलन से भी कूट सकते हैं इसको, लेकिन इस तरीके से करेंगे ना थोड़ा सा ये भारी होता है तो काफ़ी अच्छे से हो जाता है। तो ये देखिए अब ये थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है आटा, जो कि आप देख ही सकते हैं। तो अब जब इससे हम पापड़ बनाएंगे ना तो हमारे जो पापड़ हैं बहुत ही ईजिली हम उसको बेल पाएंगे और जो पापड़ बनते हैं ना वो एकदम गोल और मार्केट की तरीके से बनते हैं। तो चलिए अब इसको हम कट कर लेते हैं, यानी कि इसके हम बॉल्स बनाएंगे। तो जितने छोटे बड़े पापड़ आपको बनाने हो ना उतनी बड़ी साइज़ आप बॉल्स की रख सकते हैं। तो यहाँ पर हम बहुत बड़े पापड़ नहीं बनाने वाले हैं, इसीलिए हम छोटी छोटी सी बॉल्स बना ले रहे हैं। और बॉल्स बनाते जाएं, बाकी इसको एक थोड़ा सा गीले कपड़े से ढक कर रखें क्योंकि ये आटा जो है बहुत ही जल्दी से सूखने लगता है। तो सारी बॉल्स को हमने बना लिया है, ये देखिए। तो हमने आटा एक ही कप लिया हुआ था, मतलब एक कप मूंग दाल को लेके पीस कर उसका आटा बनाकर लिया था। तो उसमें इतनी सारी बॉल्स बनाकर तैयार हुई। तो अब हम हाथों को अच्छे से पहले साफ़ करेंगे, फिर पापड़ को बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा तेल लगा लिया है चौके पे और बेलन पे भी लगा लेते हैं, जिसकी जिससे कि काफ़ी आसानी से इसको हम बेल पाएँ। तो सबसे पहले इसको हम चकले पर रखकर इस तरीके से बेलते जाएंगे। अगर आपको बेलने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही हो तो आप इसमें थोड़ा सा सूखा मूंग दाल का आटा लगा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आप बहुत अच्छे से पापड़ को बेल पाएंगे। लेकिन हाँ, ये मूंग दाल के जो पापड़ होते हैं ना वो एकदम पतले हमें बेलना है। तो आप इसको अच्छे से अगर आटा लगा रहेगा ना तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है इसमें, बहुत ही ईजिली आप इसको बेल पाएंगे। और ये देखिए कितने अच्छे से ये पापड़ बन रहे हैं ना, और एकदम पतला पतला इसे बनाना है, जो कि आप देख सकते हैं बिल्कुल ये टूट नहीं रहा है। और ये देखिए इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं। तो अगर इस तरीके से गोल अगर नहीं बन रहा हो तो कोई टेंशन नहीं है। गोल बनाने के लिए यहाँ पर हमने लेना है एक बड़ी कटोरी या कोई ढक्कन आप ले सकते हैं, उससे ना इसको हम इस तरीके से कट कर लेते हैं। अगर आप एकदम गोल पापड़ बना सकते हैं तब तो ठीक है, और नहीं बना सकते हैं तो मेरी तरीके से ये वाला ट्रिक आजमा सकते हैं, क्योंकि एकदम सेम गोल तो नहीं बनता है। अगर मार्केट की तरह पापड़ चाहिए तो ये ट्रिक आप ज़रूर आजमाइएगा। ये सेम जैसे मार्केट वाले पापड़ होते हैं वैसे ही दिखेंगे।
और कोई कह नहीं पाएगा ना कि आपने इसको घर में बनाया है, एकदम गोल गोल पापड़ बनेंगे। तो आइडिया भी काफ़ी अच्छा है, बहुत ईजी भी हो जाता है। तो ये देखिए, तो लग रहा है ना एकदम मार्केट स्टाइल वाले पापड़, वो भी एकदम गोल गोल। तो इसी तरीके से हम सारे पापड़ को बेल लेंगे और इस पापड़ को आप जितना पतला बेल सकते हैं उतना पतला बेलें तो आपके पापड़ ज़्यादा अच्छे लगेंगे। और अगर आपको मोटे पापड़ पसंद हो तब तो फिर आपकी पसंद है, वो जितना मोटा आपको रखना हो आप रख सकते हैं। तो चलिए पापड़ को हम बेल लेते हैं। तो ये हमने गोल वाला तरीका तो आपको बता दिया, और अगर आप हाथ से बेलना चाहते हैं ना तो भी ईज़िली बना सकते हैं। तो ये देखिए, हाथ से भी काफ़ी आसानी से ये बन जाते हैं, लेकिन ये साइज़ हम बहुत बड़ा नहीं रख रहे हैं क्योंकि हमने लोइयाँ छोटी-छोटी बनाई हुई हैं, तो हमारे जो पापड़ हैं वो भी छोटे ही बनेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, इसको हमने कोई काटा नहीं है, उसके बाद भी काफ़ी अच्छे से बन गए हैं ना गोल गोल एकदम। तो जैसा आपको आसान लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं, दोनों तरीका है, तो आप जिस तरीके से भी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। और एक पापड़ को हमने थोड़ा सा बड़ा रख दिया हुआ था, ये लास्ट में थोड़ा आटा ज़्यादा रह गया था ना, तो एकदम बड़ी सी पापड़ हमने बना दी है, जो कि ये भी काफ़ी पतली बनी हुई है, आप देख सकते हैं। पीछे की उंगलियाँ भी इसमें आपको दिख रही हैं हल्की सी। तो आप बहुत आसानी से इस पापड़ को बना सकते हैं घर में। तो है ना आप बहुत ही ज़्यादा आसान। इसमें हमने उड़द दाल का कोई भी आटा नहीं मिलाया है, टोटल हमने इसको मूंग दाल के आटे से ही तैयार किया है। मतलब मूंग की दाल को लेकर हमने उसका आटा बनाकर ही इस पापड़ को बनाया है। तो कोई और दाल हमने इसमें मिक्स नहीं की है। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी उड़द दाल का भी आटा मिला सकते हैं। तो ये देखिए सारे पापड़ कितने अच्छे से बने हुए हैं ना, और एकदम गोल बने हुए हैं, कहीं से कोई फटा नहीं है, कहीं से कोई पापड़ मोटा नहीं है, सेम एक ही साइज़ के ये पापड़ बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए अब इस पापड़ को हम फैला देते हैं और इसे हम सूखने देते हैं। ये पंखे की हवा में भी सूख सुखा सकते हैं आप, और चाहें तो धूप में भी रख सकते हैं। तो लग रहा है ना पापड़ बहुत ही सुंदर और एक ही साइज़ के, तो एकदम मार्केट स्टाइल वाला लग रहा है ना लुक। तो सेम इसी तरीके से इस पापड़ को आप बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा आसान है। बस इसका जो डो है ना वो थोड़ा अच्छे से लगाएंगे तो एकदम परफेक्ट आपके पापड़ बनेंगे। पापड़ और चिप्स की हमने बहुत सारी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है, बहुत तरीके के हमने पापड़ अपलोड किए हैं अपने चैनल पर, आप जाकर देख सकते हैं। पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए इस पापड़ को तो हम सूखने देते हैं। तो एक से दो दिन का टाइम भी इसमें लग सकता है अगर पंखे की हवा में सुखाएंगे, धूप में तो ये एक दिन में काफ़ी अच्छे से सूख जाते हैं। तो ये देखिए सारे पापड़ सूख चुके हैं और आप देख सकते हैं पापड़ सारे एक साइज़ के बने हुए थे और सूखने के बाद ये और ज़्यादा पतले हो गए हैं क्योंकि हमने काफ़ी पतले पापड़ बनाए थे। और ये कोई यकीन नहीं कर रहा होगा ना कि ये घर में बने हैं। तो ये घर में बने पापड़, एक पापड़ जो हमारा था वो टूट गया था क्योंकि साइड से वो शायद थोड़ा सा मोटा रह गया था। बाकी सारे पापड़ बहुत ही अच्छे से बने हुए हैं जो कि आप देख ही सकते हैं, एक ही साइज़ के हैं, बहुत बढ़िया बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए इसको फ्राई भी कर लेते हैं, तल भी लेते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से ये तल भी रहे हैं ना। तो है ना मूंग की दाल के पापड़ बनाना बहुत ही आसान, तो मार्केट से ख़रीद कर क्यों लाना जब घर में इतनी आसानी से आप बना सकते हैं। तो रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।